डियर स्टूडेंट्स, इससे पिछली क्लास में हमने फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन के बारे में स्टडी की थी कि फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन क्या होती है। हमने वहाँ देखा था कि ये वो रिएक्शन होती हैं जिनमें जो रेट ऑफ रिएक्शन है वो लीनियरली डिपेंड करती है ऑन वन रिएक्टेंट कंसंट्रेशन, या अभिक्रिया की दर है जो एक अभिकारक की सांद्रता पर निर्भर करती है। वह हमने उनके बारे में काफ़ी कुछ स्टडी की थी। तो आज की हम क्लास में फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन की जो एक्स्ट्रा स्टडी है, या यूँ कहें एक्सटेंशन जो है फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन का, उसके बारे में देखेंगे। तो फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन में हमने वहाँ पर काफ़ी कुछ स्टडी की। वहाँ पर हमने देखा कि जो इंटीग्रेटेड रेट इक्वेशन था फर्स्ट ऑर्डर के केस में वो क्या था। तो हमने देखा था कि K one is equal to one upon T L N A upon A minus X के इक्वल था। और जब हमने एल एन को लॉग में कन्वर्ट किया था या टेन बेस पे कन्वर्ट किया था लॉग में, तो हमने पता है कि 2.303 से मल्टीप्लाई करना है। तो उस केस में हमारे पास जो रेट कांस्टेंट था के वन वो 2.303 upon T log A upon A minus X के इक्वल था। तो इस प्रकार हमने यहाँ पर वहाँ पर जिन इक्वेशन एट और नाइन शो की थी उनको हमने यहाँ पर शो किया है इक्वेशन फर्स्ट और सेकंड के रूप में। या हम फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन के जो अदर फॉर्म है उनकी स्टडी करेंगे। तो सबसे पहले हम विलहेल्मिस इक्वेशन या विलहेल्मिस समीकरण के बारे में पढ़ेंगे। तो देखिए इस केस में या यहाँ पर यूँ माना जाता है कि अभिकारक की जो प्रारंभिक सांद्रता है t is equal to zero समय पर वो सी जीरो के इक्वल है, और t बराबर t समय पर जो अभिकारक की सांद्रता है वो सी टी के इक्वल है। Assume the concentration of reactant at time t is equal to C0 and t is equal to t. Imagine this one is CT. So we can say A is equal to C0 and A minus X is equal to CT. Thus from, from equation first we can write ln C0 upon CT is equal to K1T, या हम ln C0 upon CT is equal to K1T के रूप में यहाँ इक्वेशन फर्स्ट को लिख सकते हैं।
अब हम इस इक्वेशन को रीअरेंज करें या L N C T upon C zero लिखें तो हमें पता है L N A upon B को अगर अपन L N B upon A लिखेंगे तो वो किसके इक्वल होगी, माइनस के इक्वल होगी, माइनस एल एन के रूप में आ जाएगी। तो ये L N C T upon C zero है वो माइनस के वन टी के इक्वल आ गई। इसको हम C T upon C zero is equal to E minus K one T, या इसका हमने एंटीलॉग ले लिया तो एंटीलॉग फॉर्म में हमने इसको यूँ लिख दिया। या यहाँ से हम फिर से रीअरेंज करें तो C T is equal to C zero E raise to power minus K one T के रूप में आएगी। और यही हमारी विलेल्मी समीकरण है, विलेल्मी इक्वेशन है फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन के केस में। तो विलेल्मी इक्वेशन को हम कैसे लिखते हैं, C T equal to C zero E raise to power minus K one T. कुछ बुक्स में जो प्रारंभिक कंसंट्रेशन है उसको ए जीरो से भी लिखा हुआ मिलेगा और टी समय पर जो कंसंट्रेशन है बड़े ब्रैकेट में शो किया हुआ और कैपिटल ए से डिनोट किया हुआ मिलेगा। तो उस केस में ये जो इक्वेशन है वो A is equal to A zero E raise to power minus K one T के रूप में मिलेगी, जो भी विलेल्मी इक्वेशन का ही एक फॉर्म है। लेकिन नॉर्मली हमें C T is equal to C zero E raise to power minus K one T के रूप में इक्वेशन मिलती है। सेकेंड, हम इंटरवल फॉर्म फॉर्मूला या अंतराल सूत्र की बात करते हैं। तो देखिए, यदि हमारे पास में कोई भी अभिक्रिया है उसमें अभिकारक की प्रारंभिक सांद्रता ए ज्ञात नहीं है, तो ऐसी स्थिति में हमारे पास में क्रिया प्रारंभ होने के बाद, जैसे T1 समय है और T2 समय है, उस पर अभिकारकों की सांद्रता क्रमशः है x1 और x2 प्राप्त करके हम K1 का मान इंटरवल फॉर्मूला से ज्ञात कर सकते हैं। तो यहाँ हमने लिखा है if initial concentration of reactant A is unknown then we can also calculate K1 from interval formula. तो assume on T1 and T2 time x1 and x2 concentration are decomposed. Thus on T1 and T2 concentration of reactant are A minus x1 and A minus x2. तो इस केस में हम उसी इक्वेशन को k is equal to हमने लिखा था 2.303 upon T log A upon A minus X, उसको हम यूँ भी तो लिख सकते हैं T is equal to 2.303 upon K log A upon A minus X भी लिख सकते हैं।
अब हमने कहा कि T1 time पर जो डिकम्पोज हुआ वो x1 हुआ और T2 पर x2 हुआ। तो हम T1 की वैल्यू लिखें, T1 is equal to two point three zero three upon K one. K one क्या है? रेट कांस्टेंट है, फ़र्स्ट ऑर्डर के केस में कांस्टेंट है। Log A upon A minus X, इसको हमने इक्वेशन फ़र्स्ट नोट किया। और T2 time पर 2.303 upon K one log A upon A minus X two, इससे डिनोट किया। हम इक्वेशन टू में से इक्वेशन वन को सब्सट्रैक्ट करें तो from two minus one then we find out T two minus T one is equal to, दोनों में क्या कॉमन है, 2.303 अपॉन के वन कॉमन है, तो उसको हमने बाहर ले लिया। T two minus T one is equal to two point three zero three upon K one और ब्रैकेट में हमने log A upon A minus X two minus log A upon A minus X one लिखा। अब देखिए, हमें पता है log A minus log B किसकी इक्वल होता है, log A upon B के इक्वल होता है। तो इसको हमने उस फॉर्म में लिखा, तो दोनों में <clears throat> ए अपॉन ए तो क्या हो जाएगा, कट जाएगा, और log A minus X one upon A minus X two हमारे पास रिमेनिंग रह जाएगा। और T two minus T one को हम डेल्टा टी से डिनोट कर सकते हैं, तो delta T is equal to two point three zero three upon K one log A minus X one upon A minus X two हमारे पास आ गया। या यूँ कह सकते हैं delta T is equal to T two minus T one is equal to two point three zero three upon K one log C one upon C two, जहाँ सी वन जो है वो ए माइनस एक्स वन के इक्वल है या टी वन टाइम पर जो कंसंट्रेशन है रिएक्टेंट की उसके इक्वल है, और सी टू है वो टी टू टाइम पर रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन के इक्वल है। तो इस प्रकार हमने इंटरवल फॉर्मूला के बारे में भी यहाँ बात की। तो हमने जो दो और फॉर्म थी, विलेल्मी इक्वेशन और interval formula first order reaction के लिए, उनकी यहाँ हमने चर्चा की, उनको हमने यहाँ डिराइव किया। नेक्स्ट हम बात करें हाफ लाइफ पीरियड या प्रथम कोटि की अभिक्रिया का अर्धायु काल। तो देखिए, आपको ये पता भी है कि अर्ध आयु काल होता क्या है। तो सबसे पहले हमने यहाँ इक्वेशन को लिखा है K one is equal to two point three zero three upon T log A upon A minus X, या T is equal to two point three zero three upon K one log A upon A minus X. इसी को हमने रीअरेंज करके टी टी के फॉर्म में लिख दिया।
तो <clears throat> हमें ये हाफ लाइफ के बारे में पता है कि half life of a chemical reaction, जिसको हम नॉर्मली टी हाफ से डिनोट करते हैं, is the time taken for the initial concentration of reactant to reach half of its original value. कि जो उसकी प्रारंभिक सांद्रता है उसको आधी डिकम्पोज होने में जो समय लगता है उसको हम अर्ध आयुकाल कहते हैं। तो यूँ कह सकते हैं कि T is equal to T half होगा तो जो x है वो a by two के इक्वल होगा। अब हमने टी हाफ की फॉर्म में लिखा तो T half is equal to two point three zero three upon K one log A upon A minus A by two, क्योंकि x है वो ए बाई टू के इक्वल होगा जब टी है वो टी हाफ के इक्वल होगा तो। या T half is equal to two point three zero three upon K one log A upon A minus A by two है, A minus A by two, या किसी भी संख्या में से हमने उसी का आधा घटा दिया तो वो आधे के इक्वल रहेगी या ए बाई टू के इक्वल रहेगी। ऊपर भी ए नीचे भी ए और टू है ये ऊपर चला गया तो log टू के इक्वल रह जाएगा। तो T half is equal to two point three zero three upon K one log two. अब हमें पता है कि log टू की वैल्यू है वो पॉइंट थ्री जीरो वन जीरो होती है। कुछ वैल्यू आपको जैसा हमने उस टाइम भी बात की थी कि याद रखनी होती है, log टू की वैल्यू क्या होती है, log थ्री की वैल्यू क्या होती है, log टेन की वैल्यू क्या होती है। उसके बाद आप और वैल्यू तो निकाल सकते हैं। तो ये तो बेस वैल्यू है जिनको हमें याद रखना होता है, वो पॉइंट थ्री जीरो वन जीरो की इक्वल है। अब जब हमने सोल्व किया टू पॉइंट थ्री जीरो थ्री और पॉइंट थ्री जीरो वन जीरो को, को मल्टीप्लाई किया तो हमारे पास वैल्यू आएगी पॉइंट सिक्स नाइन थ्री। तो T half is equal to point six nine three upon K one. तो देखिए यहाँ से हमारे पास में हाफ लाइफ जो टाइम है प्रथम कोटि की अभिक्रिया का, उसकी जो हमने फाइनल इक्वेशन डिराइव किया है उस समीकरण से हमें क्या पता चल रहा है कि प्रथम कोटि की अभिक्रिया का जो अर्धायु काल है वो अभिकारक की जो प्रारंभिक सांद्रता है जो ए से डिनोट की थी उस पर निर्भर नहीं कर रहा है, क्योंकि इस इक्वेशन में कहीं भी ए नहीं है। बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है जिसके बारे में काफी बार एग्जाम में पूछा जाता है, तो ये आपको जरूर से याद रखना है। नेक्स्ट हम <clears throat> एग्जाम्पल्स की यहाँ बात कर रहे हैं। फर्स्ट ऑर्डर जो रिएक्शन है उसके एग्जाम्पल्स के बारे में पढ़ेंगे हम। कुछ इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल हैं जिनकी यहाँ स्टडी की जाएगी, बाकी नहीं करना है हमें। तो सबसे पहले रेडियो एक्टिव डिके की बात करें।
तो रेडियो एक्टिव जो डीके है वो फर्स्ट ऑर्डर होता है और उसको हम डीके कांस्टेंट जो लेमडा है रेडियो एक्टिव डीके के केस में, उसको lambda is equal to two point three zero three upon T log N zero upon N T से डिनोट करते हैं। जहां पर हमारे पास एन जीरो क्या होता है, जो रेडियो एक्टिव सब्सटेंस है उसकी इनिशियल कंसंट्रेशन होती है, और एन टी जो है वो उसी रेडियो एक्टिव सब्सटेंस की टी टाइम पर जो कंसंट्रेशन होती है वो होती है। और लेमडा हमने जैसा पहले ही कहा है डीके कांस्टेंट होता है। या हम L N N zero upon N T बराबर लेमडा टी लिख सकते हैं, या हम इसका एंटी लॉग लें तो एन जीरो बराबर N T E raise to power lambda T लिख सकते हैं। या दोनों साइड माइनस से मल्टीप्लाई करें तो N T is equal to N zero E raise to power minus lambda T होगी। जैसा कि हमने प्रथम कोटि अभिक्रिया है उसके केस में विलहेल्मी समीकरण में शो किया था, वहाँ आपने देखा भी होगा। तो ये एक तरीके से उसी तरह की फॉर्म हो गई। हम बात करें हाफ लाइफ पीरियड की रेडियो एक्टिव डीके के केस में, तो हमें पता है एन टी है वो एन जीरो अपॉन टू के इक्वल होगा। तो यहाँ पर टी हाफ है वो zero point six nine three upon lambda, वहाँ पर रेट कांस्टेंट था, यहाँ डीके कांस्टेंट है, कोई ज़्यादा फर्क नहीं है इनमें, इक्वल होगा। अब हम बात करें एवरेज या मीन लाइफ। कई बार बेसिक साइंस से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं कुछ एग्जाम्स में, उनमें भी ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि एवरेज या मीन लाइफ है वो रेडियो एक्टिव डीके केस, केस में कितना होता है। तो ध्यान रखना है एवरेज या मीन लाइफ जो है वो डीके कांस्टेंट के क्या होता है, इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है, या टो जो है वो is equal to one upon lambda के बराबर होता है। लेमडा की वैल्यू हमें पता ही है point six nine three upon T half है, तो टो की वैल्यू क्या होगी, T half upon point six nine three, या वन में पॉइंट सिक्स नाइन थ्री से डिवाइड करेंगे तो वन पॉइंट फोर फोर के इक्वल होएगी, तो tau is equal to one point four four T half के इक्वल हुई। तो इस प्रकार हमने रेडियो एक्टिव डीके के केस में डीके कांस्टेंट को कैसे डिनोट किया जाता है, हाफ लाइफ पीरियड क्या होता है, एवरेज या मीन लाइफ क्या होती है, ये देखिए। नेक्स्ट हम गैसियस रिएक्शंस के बारे में बात करें तो देखिए थर्मल डिकम्पोजिशन है, एन टू ओ फाइव है, एच टू ओ टू है, S O two C L two है, C S three C O C L three है, या सल्फ्यूरिल क्लोराइड है, एजोइथेन है, प्रोपियोनिक एल्डिहाइड है, एजोआइसोप्रोपेन है, एथिलेमीन है, एथिल ब्रोमाइड है, ये सब जो गैसियस रिएक्शन है।
ये सारी की सारी फ़र्स्ट ऑर्डर रिएक्शन फॉलो कर रही हैं। और इसी प्रकार जो <clears throat> आइसोमेरिक चेंज चेंज है एन पाइनिन का, वो भी हमारी फ़र्स्ट ऑर्डर रिएक्शन है। तो ये सारी की सारी रिएक्शन है, इनकी जो हम रेट कांस्टेंट है वो प्रेशर की फॉर्म में शो करते हैं। तो यहाँ हम एक एग्जांपल लेके thermal decomposition of azo isopropane के द्वारा हम डिराइव करेंगे कि रेट कांस्टेंट को कैसे लिखा जाता है। इस तरह के क्वेश्चन भी नेट वगैरह तक की एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं और खूब सारे एग्जाम्पल्स हैं जिनको आप सोल्व कर सकते हो, इसी तरीके से सोल्व होंगे। तो सबसे पहले हमने देखा है कि एजो आइसोप्रोपेन है, उसका डिकम्पोजिशन किसमें हो रहा है? N2 और C6H14 में हो रहा है। हेक्सेन हमारे पास है एन हेक्सेन की फॉर्म। तो हमें पता है कि जो प्रेशर है T is equal to zero time पर, वो एजो आइसोप्रोपेन का हमने P0 से डिनोट किया है, बाकी का क्या होगा? ज़ीरो होगा। T is equal to T time पर एजो आइसोप्रोपेन का जो प्रेशर है वो P0 zero minus x के इक्वल होगा और N2 और C6H14 का वो x x के इक्वल होगा। अब देखिए, suppose initial pressure of azo isopropane is P0 and after T time its pressure is equal to P0 minus x. और उस समय जब इसका इन टी समय पर pressure P0 minus x है, उस समय पर हमने मान लिया कि टोटल जो प्रेशर है एजो आइसोप्रोपेन हो या N2 हो या एन हेक्सेन है, वो टोटल प्रेशर हमारा PT के इक्वल है। तो हम कह सकते हैं कि जो PT है वो किसके इक्वल होगा? P0 minus x plus x plus x के इक्वल होगा, या PT is equal to P zero plus x के इक्वल होगा, या यहाँ से हम x की वैल्यू निकाल सकते हैं और वो क्या होगी? X is equal to P T minus P zero के इक्वल होगी। तो इस प्रकार हमने x की वैल्यू फाइंड आउट कर ली। तो हमारे पास में t समय पर जो एजो आइसोप्रोपेन की कंसंट्रेशन P0 zero minus x थी, वहाँ पर हमने x की वैल्यू पुटअप की, तो P0 zero minus x is equal to क्या होगा? P zero minus P T plus P zero, या ये किसके इक्वल होगी? Two P zero minus P T. अब इस वैल्यू को हमने फ़र्स्ट ऑर्डर रिएक्शन के केस में जो रेट रेट कांस्टेंट का एक्सप्रेशन था वहाँ पर लिखा, तो K one is equal to two point three zero three upon T log P zero, initial pressure तो क्या था P zero upon वहाँ ए माइनस एक्स था, टी समय पर जो कंसंट्रेशन थी, जो यहाँ पर टी समय पर प्रेशर होगा वो क्या होगा? Two P zero minus P T. तो हमारे पास होल एक्सप्रेशन क्या आया? K one is equal to two point three zero three upon T log P zero upon two P zero minus P T. इसी प्रकार आप और कोई भी रिएक्शन दी हुई हो गैसियस जिसको आपको प्रेशर की फॉर्म में लिखना हो तो आप डिराइव कर सकते हैं और इजीली आप उसको लिख सकते हैं। तो आज की इस क्लास में हमने फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन जो थी उनको यहाँ पर कंप्लीट करने की कोशिश की है। नेक्स्ट क्लास में हम सेकंड ऑर्डर जो रिएक्शन है जिनके हम टू तरीके से उनको हम डिराइव करेंगे। एक केस में तो क्या होगा, एक ही सेम रिएक्टेंट होगा, उस, उसकी डबल पावर पर डिपेंड करेगा, और सेकंड में हमारे पास दो रिएक्टेंट होंगे, दोनों के केस में फर्स्ट ऑर्डर फर्स्ट ऑर्डर होगी, उनको हम पढ़ेंगे। Thank you.